हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, आज है ट्वेंटी ऑफ जनवरी 2021 और आज हम बात करेंगे बैंकिंग सेक्टर का एक पॉपुलर, बहुत ही पॉपुलर बैंक है फेडरल बैंक के ऊपर, क्योंकि फेडरल बैंक आज क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया है। रिजल्ट दोस्तों ठीक ठाक मुझे लग रहा है, ना बहुत ज़्यादा आया है, बहुत ख़राब भी नहीं आया। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम फेडरल बैंक का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट बारीकी से चर्चा करेंगे और उसके साथ साथ फेडरल बैंक के अंदर आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है इसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम फेडरल बैंक का क्वार्टर थ्री का कंसोलिडेटेड रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। रिजल्ट आज लगभग ड्यूरिंग मार्केट ये अपडेट हुआ था। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ कि यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन लैक्स पे है, ठीक है। मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। तो दोस्तों ये है करंट क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 का रिजल्ट, यह है लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 का रिजल्ट, और यह है लास्ट ईयर दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट, ठीक है। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं पेज को जूम कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में मदद मिलेगा। सबसे पहले आता है दोस्तों हमारा टोटल इनकम। कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में हुआ है चार हज़ार अट्ठासी करोड़ रुपए। यहाँ पे देखिए पूरा का जो फिगर है, पूरा फिगर यहाँ पे लैक्स में, मैं लैक्स में है, मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बोल रहा हूँ। तो टोटल इनकम इस क्वार्टर में हुआ है चार हज़ार अट्ठासी करोड़ का, जो कि लास्ट क्वार्टर में हुआ था यानी सितंबर 2020 में हुआ था 4131 करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि total income quarter on quarter उतना ज़्यादा जंप दिखाई, दिखाई नहीं दिया, बल्कि थोड़ा बहुत डाउन ही दिखाई दिया। और लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था 3,834 करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर पे शानदार यहाँ पे जंप दिखाई दिया, कहाँ पे, टोटल इनकम पे। अब हम देखेंगे कंपनी का टोटल एक्सपेंडिचर कितना हुआ, यानी खर्चा कितना हुआ बैंक का, टोटल एक्सपेंडिचर, ये 6 नंबर वाला ये पॉइंट देखिए। तो बैंक का इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 में टोटल एक्सपेंडिचर हुआ है 3,086 करोड़ रुपए का, जो कि लास्ट क्वार्टर में हुआ था यानी सितंबर 2020 में हुआ था 3,086 करोड़ रुपए का। यानी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल एक्सपेंडिचर दोस्तों quarter on quarter almost same है, पूरा फ्लैट है, ठीक है। यानी दोनों फिगर देखिए ऑलमोस्ट सेम, 19-20 का डिफरेंस है। और लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंडिचर हुआ था, थोड़ा सा कम आया था, यहाँ पे आप देखिए 3,074 करोड़ रुपए का, यानी यहाँ पे ईयर ऑन ईयर पे थोड़ा सा बढ़ चुका है, बहुत ही मिनिमल है बट थोड़ा बहुत बढ़ चुका है।
अब चलिए हम नीचे की तरफ बढ़ते हैं कि कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट कितना जनरेट किया है। यहाँ पे देखिए ये 14 नंबर वाला ये लाइन देखिए, net profit for the period. तो कंपनी का जो मेन चीज़ होता है नेट प्रॉफिट, तो बैंक का इस क्वार्टर में यानी दिसंबर 2020 में नेट प्रॉफिट जनरेट किया 419 करोड़ रुपए का, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में नेट प्रॉफिट आया था बैंक का 315 करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे जबरदस्त शानदार जंप देखने को मिला। अगर आप परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करोगे तो दोस्तों ऑलमोस्ट 33% का जंप दिखाई देगा आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। और ईयर ऑन ईयर पे दोस्तों लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में बैंक का नेट प्रॉफिट हुआ था चार सौ इक्यावन करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत डाउन भी आपको दिखाई दे रहा है, यानी ईयर ऑन ईयर रिजल्ट थोड़ा सा डाउन आया है and quarter on quarter result बढ़िया जंप आया है दोस्तों। तो रिजल्ट दोस्तों मैं बोल सकता हूँ कि ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, बहुत ज़्यादा खराब भी नहीं है, ठीक ठाक आया है, फ्लैट आया है। चलिए अब हम देख लेंगे बैंक का जो दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है बैंक का, कोई भी बैंक का NPS, gross NPS and net NPS, उसके बाद हम ईपीएस भी चेक करेंगे। <clears throat> तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए gross NPA percentage and net NPS, जो कि इस क्वार्टर में है two point two seven, two point six seven का ग्रॉस एनपीएस है, जो कि लास्ट क्वार्टर में था, यहाँ पे आप देखिए सितंबर क्वार्टर में था 2.80 का, यानी जो ग्रॉस एनपीएस है वो थोड़ा सा कम हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। और ईयर ऑन ईयर पे देखिए लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में, अ, बैंक का नेट, अ, ग्रॉस एनपीएस था 2.97 का, यानी यहाँ पे year on year and quarter on quarter दोनों पे ही शानदार प्र-, मतलब प्रेजेंट किया है ग्रॉस एनपीए पे। अब नेट एनपीए देखिए, ये वाला लाइन नेट एनपीए बैंक का इस क्वार्टर में है 0.61% का, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 2020 में था 0.99% का, यानी यहाँ पे ग्रॉस एनपीए के साथ साथ नेट एनपीए भी थोड़ा बहुत काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे घट चुका है। और लास्ट ईयर में तो और भी ज़्यादा था, यहाँ पे आप देखिए 1.63 का था नेट एनपीए लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में, यानी यहाँ पे ईयर ऑन ईयर और भी ज़्यादा घट चुका है एनपीए। ये बहुत ही पॉजिटिव साइड है। अब हम देख लेंगे कि बैंक का EPS, basic EPS and diluted EPS कितना बढ़ा या घटा है। तो दोस्तों इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 में फेडरल बैंक का बेसिक ईपीएस है 2.10 का एंड डायल्यूटेड ईपीएस है 2.09 का, जो कि लास्ट क्वार्टर में, अ, अर्निंग पर शेयर था बेसिक 1.58 का एंड डायल्यूटेड था 1.58 का, सेम था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे net profit and total income, sorry net profit बढ़ने के साथ साथ यहाँ पे बेसिक एंड डायल्यूटेड ईपीएस भी बढ़ चुका है। और ईयर और ईयर पे देखिए दोस्तों लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में बैंक का बेसिक ईपीएस था 2.27 का एंड डायल्यूटेड ईपीएस था 2.26 का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेट प्रॉफिट थोड़ा घटने के साथ साथ यहाँ पे बेसिक एंड डायल्यूटेड ईपीएस भी थोड़ा बहुत कम हो चुका है, यानी अर्निंग पर शेयर। तो दोस्तों एट द एंड रिजल्ट मैं बोलूँगा कि ठीक ठाक आया है, बहुत अच्छा, मतलब बहुत अच्छा ग्रोथ भी नहीं दिखाई दिया क्योंकि ईयर ऑन ईयर पे थोड़ा सा डाउन है result and quarter on quarter पे थोड़ा सा जंप है। तो रिजल्ट मेरे ख्याल से ठीक ठाक है। और जो पॉजिटिव बात है यह है कि एनपीए बहुत काफ़ी हद तक कम हो चुका है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी एंड ईयर ऑन ईयर भी। चलिए दोस्तों आप देख लेते हैं कि आज की शेयर प्राइस में मूवमेंट कैसा रहा फेडरल बैंक का, क्योंकि ड्यूरिंग मार्केट ये रिजल्ट प्रेजेंट किया था कंपनी ने।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो मैं आपके सामने वीडियो बना रहा हूँ अभी तीन बज के सात मिनट मार्केट अभी ऑन है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अभी जो यहाँ पे देखिए तीन बज के चौदह मिनट पे मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ और अभी two point three two percent अभी अप चल रहा है फेडरल बैंक का शेयर प्राइस। यहाँ पे देखिए पूरा फ्लैट चल रहा था बट लास्ट मोमेंट पे यहाँ पे देखिए तेज़ी दिखाई दिया, ठीक है। तो अब बात आता है कि क्या आपको फेडरल बैंक की शेयर प्राइस में निवेश करना चाहिए या नहीं। सबसे पहले मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ, अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में इन्वेस्ट करना है तो आपके पास तो चार बहुत बढ़िया ऑप्शन है। एक है एच डी एफ सी, दूसरा है आपका आई सी आई सी आई, ठीक है, तीसरा है हमारा एक्सिस बैंक, चौथा है कोटक महिंद्रा बैंक। ये चार जो टॉप इंडिया का बैंक है, ये सब बैंक दोस्तों ज़्यादा आपको सेफ भी है इन्वेस्ट करना और वहाँ पे आपको पैसा ज़्यादा रिटर्न भी मिलेगा आपको। बाकी अगर आपकी मर्जी है तो आप फेडरल बैंक की इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि बैंक में बुरा नहीं बोल रहा हूँ, बैंक के ऊपर मुझे कोई डाउट नहीं है, बट मैं जस्ट आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि बैंकिंग सेक्टर में अगर आपको निवेश करना है तो ICICI bank, HDFC, Kotak Mahindra, Axis, ये सारे बैंक दोस्तों बेटर ऑप्शन है कंपेयर टू फेडरल बैंक। बाकी आपकी मर्जी है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंक नो डाउट बहुत ही ज़बरदस्त है, शानदार रिटर्न दिया, बट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल भी है, ये भी आपको देखना पड़ेगा। देखिए लास्ट पाँच साल का चार्ट पैटर्न मैं दिखाऊंगा। देखिए बैंक का जो शेयर है, शेयर प्राइस लगभग 100 के ऊपर चल रहा था 2019 में, उसके बाद 20 के टाइम पे बहुत गिरावट हुआ था, गिरते गिरते शेयर प्राइस चालीस रुपये के नीचे आ गया था। अभी बढ़िया खासा यहाँ पे रिकवर भी कर चुका है ये, इसलिए इसके ऊपर कोई भी डाउट नहीं है। मतलब फेडरल बैंक के स्टॉक के ऊपर कोई डाउट नहीं है, बहुत शानदार बैंक है। इसका मार्केट कैपिटल देखिए मिड मिड कैप बैंक है, यहाँ पे आप देखिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटल है। पी रेशियो भी बहुत ही ज़्यादा कम है, चीप प्राइस है पी रेशियो, डिविडेंड भी ठीक ठाक देता है, डेढ़ परसेंट के ऊपर डिविडेंड है। तो दोस्तों अगर आपके पास फेडरल बैंक का शेयर है तो मैं आपको बोलूंगा कि आप होल्ड कीजिए, गलती से भी शेयर मत बेचना। अगर आप प्रॉफिट में है तब तो बिल्कुल भी नहीं बेचना, अगर आप लॉस में तब भी नहीं बेचना। और यहाँ पे अगर मैं आप निवेश करना चाहते हैं तो दोस्तों निवेश बिल्कुल कर सकते हैं, बट उतना ही निवेश कीजिए क्योंकि कल अगर शेयर प्राइस थोड़ा डाउन भी हो गया आपको कोई उतना बड़ा नुकसान उठाना ना पड़े। बाकी आपकी मर्जी है दोस्तों, क्योंकि पैसा आपको ही इन्वेस्ट करना है। चलिए आज का कारोबार भी देख लेते हैं। यहाँ पे आप देखिए कि आज शेयर प्राइस ओपन हुआ था पचहत्तर रुपये अस्सी पैसे, यानी जो प्रीवियस डे क्लोजिंग था उसके बराबर ही ओपन हुआ था। हाई टच किया अठहत्तर रुपये पे, ठीक है, लो टच किया चौहत्तर रुपये पैंसठ पैसे। ये हाई टच किया कुछ टाइम पहले ही जब ये रिजल्ट आउट हुआ था उसके बाद तीन बजे के करीब ये हाई टच किया था बैंक ने। आज का कारोबार यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बाइंग साइड में टोटल लगभग तेईस लाख के ऊपर शेयर का यहाँ पे क्वांटिटी जमा हुआ है। और इधर देखिए सेलिंग साइड में लगभग सैंतालीस लाख के ऊपर यहाँ पे सेलिंग ऑर्डर लगा हुआ है, क्योंकि अभी ड्यूरिंग मार्केट चल रहा है। दो बजे का अपडेट आपके सामने यहाँ देखिए, टोटल जो नंबर ऑफ क्वांटिटी ट्रेड हुआ है लगभग लगभग पाँच करोड़ के करीब। और यहाँ पे देखिए डिलीवर परसेंट डिलीवरेबल परसेंटेज लगभग एक करोड़ के करीब, यानी उतना ज़्यादा आपको डिलीवरी देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये मार्केट बंद होने के बाद ये जो डिलीवरेबल परसेंटेज है ये और ज़्यादा कम हो जाएगा। अभी आपको ट्वेंटी परसेंट के करीब दिख रहा है, मार्केट बंद होने के बाद ये पंद्रह परसेंट के करीब आ जाएगा। तो दोस्तों डिलीवरी उतना नहीं हो रहा है, बहुत यहाँ पे ज़्यादातर intraday trading and swing trading देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों एट द एंड यही बोलूँगा कि बैंकिंग सेक्टर में अगर आपको निवेश करना है, आपके पास बहुत बढ़िया बढ़िया ऑप्शन है। चाहे तो आप फेडरल बैंक में भी निवेश करते हो, क्योंकि बैंक का ये जो स्टॉक का प्राइस थोड़ा चीप है।
सतहत्तर रुपये अस्सी पैसे का छोड़ा छोड़ के, तो जिसके पास बजट कम है वो आप इसमें निवेश करते हो और आप ऑलरेडी इसमें निवेश करके बैठा हो तो आप यहाँ पे होल्ड करना ही सही रहेगा। तो दोस्तों वीडियो को मैं यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।